Hello नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। आप लोगों का कमेंट आ रहा था कि जो आपका बनारस रेल इंजन कारखाना का जो अप्रेंटिसशिप निकला है उसका फाइनली सैलरी कितना है और आपका जो पिछला साल का कट ऑफ गया था वो कितना है। तो आज के इस वीडियो में हम पिछले साल का जो भर्ती आया था नोटिफिकेशन, उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आपको लेके आ गए। यहाँ से सीधा आपको कि कितना स्टाइपेंड आपको पर मंथ दिया जाता है और कितना कट ऑफ गया था वो फाइनली आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक, और जो लोग भी चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए हम बढ़ते हैं अपनी नोटिफिकेशन की ओर और जानने की कोशिश करते हैं कि स्टाइपेंड कितना मिलता है और कितना कट ऑफ गया था पिछले साल। तो और मैं एक बात बता देता हूं कि अगर आप लोगों ने अभी तक पहला वीडियो नहीं देखा है जिसमें पूरा BLW Varanasi का नोटिफिकेशन जो आया है डिटेल से बताया गया है कि कितना पोस्ट है, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या क्वालिफिकेशन रखना है, एज के बारे में सारा कुछ बताया गया है। तो डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मैं डाल दूंगा, वहां से आप जाके देख सकते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं फाइनली आज की इस वीडियो का। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे भारतीय रेल, रेल मंडल, Indian railway, ministry of railway, Banaras locomotive works Varanasi, ठीक है, ये वहाँ का पिन कोड है बाईस दस जीरो चार। तो यहाँ पे देखिए दिनांक देखिए आप कब का है, तो एक चार दो हज़ार इक्कीस का है। ये पिछले साल का है, दो हज़ार बाईस का नहीं। पिछले साल का मैंने नोटिफिकेशन इसलिए उठाया क्योंकि इसमें स्टाइपेंड के बारे में क्लियर कट बात किया गया है और क्लियर आपको कटअप के बारे में भी बताया गया है कि अनरिजर्व का कितना है, ओबीसी का कितना है, एसटी एससी ईडब्ल्यूएस सारे का कटअप के बारे में क्लियर बताया गया है। तो ये जो आपका बैच था 44 नंबर का बैच था, कितना 44, जो इस बार आया है वो 45वां बैच है। तो देखिए क्या बोला गया है कि उपरोक्त संदर्भ में दिनांक इतना के बनारस अधिसूचना भर्ती नॉन आईटीआई और नॉन आईटीआई, पिछला साल भी आईटीआई और नॉन आईटीआई का निकला था, इस साल भी नॉन आईटीआई और आईटीआई का निकला। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हम सीधा अपना टू दी पॉइंट बात करते हैं कि देखिए मेरिट के लिए जो आपका भर्ती के लिए जो बुलाया गया था वहाँ पे उसका ऑफिशियल डेट देखिए कितना रखा गया है। तो देखिए अब यहाँ पे देख रहे हैं कि कर्म संख्या, ट्रेड का नाम, मेरिट के अनुसार अभ्यर्थी को बुलाने का क्रम और सत्यापन की तिथि, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नॉन आईटीआई को बुलाया गया था पिछला बार एक सौ चौहत्तर में, जिसका नंबर आया था पंद्रह चार दो हज़ार इक्कीस को। चलिए फाइनली ये तो हम बात बाद में भी कर सकते हैं। अब हम चलते हैं अपने टू दी पॉइंट के ऊपर बात करते हैं। तो देखिए टू दी, हाँ हमारा आ गया स्टाइपेंड के बारे में जो जानना था कि कितना मिलता है। तो देखिए फाइनली हमारा स्टाइपेंड का यहाँ पे दिया गया है कि आपको राशि का वितरण, ठीक है, नॉन आईटीआई, नॉन आईटीआई वालों के लिए कितना देता है, तो स्टाइपेंड छः हज़ार छः सौ प्रथम वर्ष मतलब आपको फर्स्ट ईयर में देता है कितना, छः हज़ार छः सौ चालीस रुपया, ठीक है, छः हज़ार छः सौ चालीस रुपये करके पर मंथ आपको भुगतान किया जाता है। ये नॉन आईटीआई वाला के लिए है, नॉन आईटीआई। और आपका देखिए सात हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये का भुगतान किया जाता है द्वितीय वर्ष से, मतलब दूसरा साल से। और आपका आईटीआई वाला का बात करें तो आईटीआई वाला का आपका आठ हज़ार पाँच सौ अड़तीस रुपया, कितना, आठ हज़ार पाँच सौ अड़तीस रुपया का भुगतान किया जाता है रेलवे की ओर से आपको स्टाइपेंड के पर मंथ के रूप में। तो देखिए अब फाइनली आपको बता दिया गया है, ये आपका रेलवे का ऑफिशियल नोटिफिकेशन में सारा कुछ आपका जिक्र किया गया है। तो आप देख लीजिए, मैं इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इस आपका नोटिफिकेशन का, तो वहां से भी आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो नॉन आईटीआई वालों के लिए देख लीजिए छः हज़ार छः सौ चालीस रुपये और आईटीआई वालों के लिए आठ हज़ार पाँच सौ अड़तीस रुपये के रूप में भुगतान किया जाता है। और चलिए फाइनली हम जानते हैं कि पिछला साल का कट ऑफ कितना था। तो चलिए पिछला साल का कट ऑफ देखिए, कट ऑफ आ गया आपको, आईटीआई और नॉन आईटीआई दोनों का कट ऑफ आपके सामने आ गया है। तो देखिए आईटीआई वाला के लिए कट ऑफ कितना था, तो फीटर में serial number, trade, unreserved, EWS, OBC, SC, ST और हैंडीक्राफ्ट का भी जो पोस्ट होगा उसके अनुसार कट ऑफ निर्धारित किया गया है। तो फाइनली हम बात करते हैं पहला आईटीआई वाला के लिए, जिसमें एक नंबर में आता है आपका फीटर। क्या फीटर के बारे में, तो अनरिजर्व में आप देख रहे हैं कि 89 नंबर कट ऑफ गया, 89.67, कितना 89.67। अगर आपका टेंथ में 89 से एबव परसेंटेज था 2021 में तो आपका सिलेक्शन जरूर हुआ होगा, ठीक है। और बात करते हैं कि इस बार का क्या होगा। चलिए पहले पूरा कट ऑफ देख लेते हैं। और ईडब्ल्यूएस का हम बात करें तो ईडब्ल्यूएस का आपको सही से नहीं दिख रहा होगा, अब दिखेगा। ईडब्ल्यूएस का अगर हम बात करें तो देखिए 87, 87.4 ईडब्ल्यूएस का बात करें तो 87.4 कट ऑफ गया था पिछले साल। ओबीसी का बात करें तो 87.5, क्या 87.5, एससी का बात करें तो 87.33 और एसटी का बात करें तो 87.70। हैंडीक्राफ्ट में बात करें तो 83, 78, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि फीटर का आपका जो कट ऑफ गया था वो फाइनली 81 से लेके 90 के बीच में आपका कट ऑफ गया था। ये फीटर ब्रांच के लिए मैं बता रहा हूँ स्पेशली। उसके बाद बात करते हैं कारपेंटर का, तो कारपेंटर का देखिए 81.33 अनरिजर्व का, ओबीसी का बात करें तो 87.33 और उसके बाद पोस्ट नहीं था, ठीक है। उसके बाद बात बात करते हैं पेंटर का। पेंटर में आपका 83 चल गया है अनरिजर्व में, ईडब्ल्यूएस में 69 थोड़ा कम गया है, ओबीएस में आपका 79, एससी में आपका 78 और एसटी में आपका 75। मतलब पेंटर में बात करें तो 75 से लेकर 83 के बीच में आपका कट ऑफ गया।
उसके बाद बात करते हैं मैकेनिस्ट में तो 87.17, 73, 84 और उसके बाद एससी में आपका 73 और यहाँ पे फाइनली देखिए एसटी में आपका 76 है। वेल्डर का बात करें तो वेल्डर में आपका 81, 74, 80, 79.67 और यहाँ पे आपका 76 है। तो फाइनली हम लोगों ने क्या देखा, चलिए इलेक्ट्रीशियन बच रहा है, इलेक्ट्रीशियन का देख लेते हैं। इलेक्ट्रीशियन में अनरिजर्व का 91, बाप रे बाप इतना कटअप गया, सोचिए अनरिजर्व का 91 कट ऑफ चला गया, मतलब 100 में 91.2। उसके बाद बात करें ईडब्ल्यूएस का 89, ओबीसी का भी 89 और एससी का भी 89, एसटी का 85 और चलिए ये हम लोग देख लिए तो हैंडीक्राफ्ट के यहाँ से यहाँ तक आपका हैंडीक्राफ्ट है। इसका मतलब आईटीआई का हम बात कर सकते हैं तो आईटीआई का हमारा जो स्पेशल कट ऑफ गया है, मैं एक रेंज बता देता हूँ इस, इस कट ऑफ के अनुसार कि आपको कितना कट ऑफ गया। तो सबसे लोवेस्ट कट ऑफ जो आपका गया है वो देखिए आपका गया है वेल्डर में 76, नहीं मैकेनिस्ट में गया 73, ठीक है। तो सबसे कम कट ऑफ आपका गया है 73 और सबसे 9 गया है आपका 91। अगर इतना के बीच में आपका नंबर आ रहा है, ठीक है, इतना के बीच में आपका अगर नंबर आ रहा है तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं आईटीआई वाले, ठीक है। आईटीआई वाले आराम से अप्लाई कर सकते हैं, होना नहीं होना कट ऑफ के ऊपर डिपेंड करेगा, पर आप पहले से हार नहीं मानना है आपको, आपको अप्लाई कर देना है, ठीक है, आपको अप्लाई कर देना है। चलिए आप बात करते हैं नॉन आईटीआई वाले के लिए। क्या नॉन आईटीआई वाले के लिए बात करते हैं कि आखिर उनका कट ऑफ कितना था पिछला वर्ष। चलिए नॉन आईटीआई वाले के लिए देख लीजिए। तो नॉन आईटीआई वाले के लिए हम फाइनली बात करें तो हमारा देखिए नॉन आईटीआई जिसमें सीरियल नंबर तो एक ही रहेगा नॉन आईटीआई का। अनरिजर्व का देखिए बहुत ज़्यादा कट ऑफ 96, ईडब्ल्यूएस का 95, ओबीसी का 95, एससी एससी का हो गया आपका 95, एसटी का आपका 95 और जो पीएच कोटा से है उनका भी आपका 95। मतलब या तो आप अनरिजर्व हैं, ईडब्ल्यूएस है, एससी एसटी हैं, आपका जो भी है मार्क्स 90 प्लस होना चाहिए 10 में, तो ही आपका सिलेक्शन होने का जो चांस है वो रहेगा। तो आप बोलोगे कि आप मुझे एक टर्म में बता दो कि मेरा कितना मार्क्स होगा तो मैं अप्लाई कर सकता हूँ पोस्ट को। तो मैं आपको बोलूँगा कि आपका अगर 10 में, ठीक है, 85 से लेके 85 प्लस है तो आप तो ही आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करिएगा, ठीक है, क्योंकि नॉन आईटीआई वालों के लिए मात्र कितना पोस्ट है तो 74 पोस्ट है बस, और आईटीआई वालों के लिए आपका 300 मतलब 300 पोस्ट है। तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि अगर आपका 85, 84, ठीक है, उससे बिलो नहीं, 84, 85 प्लस है तो ही आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करिएगा। ये फाइनली आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन हम लोग देख लिए 2021 का।
पिछला बार भी आपका 374 पोस्ट पे ही निकला था और इस बार भी 374 पोस्ट पे ही निकला है, तो कटअप इसी के आसपास रहेगा। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि चौरासी पचासी नंबर अगर आपका है तो ही आप अप्लाई करिए, नहीं अगर नहीं है तो आप छोड़ दीजिएगा। झूठ मूठ को आपका टाइम इन्वेस्ट नहीं करना है, पैसा इन्वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। तो चलिए, I hope आपका सारी जानकारी इस वीडियो में मिल गया होगा। अगर आपको अभी भी कुछ और डाउट है तो आप इस वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।